Hello everyone, welcome to learnmathuniquely. आज हम gunankhand kaise nikalte hai वो हम सीखेंगे। वीडियो अंत तक देखिएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा A x plus C x plus A y minus B y minus B x plus C y. आप इस क्वेश्चन में देख सकते हैं ए एक्स है मतलब ए गुना एक्स है, ठीक है, यहाँ पे गुना छुपा होता है। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले हम ए एक्स, सी एक्स और बी एक्स को एक जगह कर लेंगे। एक्स को हम एक जगह करेंगे और वाई को हम एक जगह करेंगे, ठीक है। A x plus C x minus B x कर लिया। अब वाई वाले नंबर बच गए तो हम वाई वाले को एक जगह कर देंगे, plus A y minus B y plus C y, ठीक है। अब हम यहाँ पर A x plus C x minus B x है, आप इन सारे में से एक्स को कॉमन निकाल सकते हैं। एक्स को हम कॉमन करते हैं तो ए प्लस एक्स हम यहाँ से कॉमन किए तो सी बचा, माइनस एक्स हम यहाँ से कॉमन किए तो बी बचा, बी। अगर हम इन सारे में से वाई कॉमन कर लेते हैं, क्यों-, क्योंकि यहाँ भी वाई है, यहाँ भी वाई है और यहाँ भी वाई है, तो इन सारे में से हम वाई कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ ए बचा, माइनस वाई कम, वाई हमने कॉमन किया तो बी बचा, प्लस वाई हमने कॉमन किया तो सी बचा। X A plus C minus B और यहाँ पर है A minus B plus C, तो इन दोनों को हम सेम करेंगे, ठीक है। ए माइनस बी है उसको हम इधर करेंगे, माइनस बी को हम इधर करेंगे, माइनस बी प्लस सी, इसके साइन में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, यहाँ भी माइनस बी है और यहाँ भी माइनस बी है, plus Y A minus B plus C. आप देख सकते हैं यहाँ भी सेम है और यहाँ भी सेम है, तो उसे हम एक जगह लिखेंगे A minus B plus C और एक्स प्लस वाई को हम एक जगह लिखेंगे एक्स प्लस वाई। ये हमारा आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए फिर सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा ए बी गुना में x square plus y square plus x y bracket bracket में A square plus B square. तो पहले हम ए बी को अंदर ब्रैकेट में गुना करेंगे, ठीक है। तो ए बी को हम अंदर ब्रैकेट में गुना करते हैं। ए बी को हम एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो A B x square plus A B को हम वाई स्क्वायर से गुना करेंगे, A B y square plus X Y. अब हम एक्स वाई को A square plus B square से गुना करेंगे। एक्स वाई को हम ए स्क्वायर से गुना करते हैं, X Y A square plus X Y को हम बी स्क्वायर से गुना करते हैं, एक्स वाई बी स्क्वायर, ठीक है। अब हम एक्स वाले नंबर को एक जगह लिखेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी एक्स है, ठीक है। अब हम दोनों नंबर को एक जगह लिखेंगे, A B x square plus X Y A square, और वाई वाले नंबर को वाई यहाँ भी है और वाई यहाँ भी है, तो हम वाई को एक जगह लिखेंगे, Plus A B Y square plus X Y B square, ठीक है। आप देख सकते हैं दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में ए है, ए है और एक्स है, एक्स है, तो हम दोनों में से ए और एक्स कॉमन कर लेते हैं। इसमें से हम ए और एक्स, एक्स स्क्वायर है मतलब एक्स का घात दो, मतलब एक्स गुना एक्स, ठीक है। अगर हम एक एक्स निकाल लिए तो क्या बचा, बी एक्स बचा, B x plus A x हम इसमें से निकालेंगे, ए स्क्वायर है मतलब ए गुना ए, एक ए हमने निकाल लिया तो एक ए बचा और यहाँ से एक्स हमने निकाला तो क्या बचा, ए और वाई, ए वाई, ठीक है, प्लस अब इन दोनों में से जो कॉमन है वो हम बाहर करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ वाई है, वाई है, यहाँ बी है और बी है, तो दोनों में से कॉमन क्या निकला, दोनों में से बी वाई कॉमन निकला। अब हम इसमें से बी वाई हमने बाहर निकाला तो क्या बचा, ए और इसमें से एक वाई, ए और वाई प्लस अब इसमें से हम बी वाई कॉमन कर लेते हैं, बी वाई एक बी और वाई हमने कॉमन किया तो क्या बचा, बी एक्स बचा, ठीक है। आप देख सकते हैं B x plus A Y यहाँ भी है और A Y plus B x यहाँ भी है, जोड़ने पर कोई परिवर्तन नहीं होता है तो दोनों सेम है, तो दोनों सेम है तो उन्हें एक जगह लिखेंगे B x plus A Y एक ब्रैकेट में और A x plus B Y एक ब्रैकेट में, ए एक्स प्लस बी वाई, यही हमारा आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए फिर थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है हमारा six A square minus nine A B minus four A D plus six B D, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ सिक्स है, सिक्स को हम थ्री क्रॉस टू लिख सकते हैं, सिक्स को हम थ्री क्रॉस टू लिखते हैं, ठीक है, और नाइन को हम three cross nine, three cross three लिख सकते हैं, ठीक है। तो इन दोनों में से कॉमन क्या हुआ हमारा, आप देख सकते हैं यहाँ भी थ्री है और यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी ए है और यहाँ भी ए है, तो कॉमन निकला हमारा तीन ए, हमने कॉमन निकाल लिया। तो यहाँ पे क्या बचा, दो और एक ए, टू ए, एक कॉमन निकला माइनस यहाँ से हमने थ्री ए कॉमन निकाला, एक थ्री बाहर निकाला और एक ए बाहर निकाला, तो क्या बचा थ्री बी, थ्री बी हमारा बचा थ्री बी माइनस यहाँ पे चार है, चार को हम दो क्रॉस दो लिख सकते हैं और छः को हम थ्री क्रॉस टू लिख सकते हैं। इन दोनों में से जो कॉमन है उसे हम, उसे हमें कॉमन निकालना है। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ दो है और यहाँ डी है, यहाँ भी दो है और यहाँ भी डी है, तो दोनों में से कॉमन क्या निकला, टू डी, हमने कॉमन निकाल लिया। तो क्या बचा, एक दो और ए, दो ए हमारा कॉमन निकला, प्लस हमने दो डी इसमें से कॉमन निकाला तो क्या बचा, तीन बी, तीन बी, ठीक है। यहाँ पे प्लस का साइन नहीं, यहाँ माइनस का साइन होगा। माइनस का साइन बाहर है तो अंदर का साइन बदल जाता है, हमने पढ़ा है। तो यहाँ पर माइनस का साइन होगा, प्लस का साइन नहीं। माइनस को हम प्लस से गुना करते हैं तो क्या आता है, माइनस आता है, तो यहाँ हमेशा माइनस का साइन होगा, ठीक है। आप देख सकते हैं two A minus three B है, यहाँ भी two A minus three B है, दोनों इक्वल है तो उसे हम एक जगह लिखेंगे two A minus three B, और यहाँ पे three A minus two D को हम एक जगह लिखेंगे three A minus two D. ये हमारा आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। Thank you.